नमस्कार, मैं Saroj Kumari, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय नोहर। आज हम B A Part फर्स्ट के पेपर फर्स्ट के अंतर्गत टॉपिक औचित्यपूर्णता या वैधता, औचित्यपूर्णता या वैधता लेजिटिमेसी पढ़ रहे हैं। औचित्यपूर्णता या वैधता का टॉपिक आज हम पढ़ रहे हैं। आज का समय लोकतंत्र का समय है और लोकतांत्रिक शासन वैधता पर आधारित होता है। तो वैधता शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के लेजिटिमस से हुई है, जिसका अर्थ होता है वैधानिक। लैटिन भाषा के लेजिटिमस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है वैधानिक। एक परिभाषा भी दी गई है औचित्यपूर्णता को परिभाषित करते हुए एस एम लिपसेट लिखते हैं, औचित्यपूर्णता का अभिप्राय व्यवस्था की उस योग्यता और क्षमता से है जिसके द्वारा यह विश्वास उत्पन्न किया और स्थिर रखा जाता है कि वर्तमान राजनीतिक विशेष संस्थाएं समाज हेतु सर्वाधिक समुचित हैं। औचित्यपूर्णता क्या है? एस एम लिपसेट इसको परिभाषित करते हुए लिखते हैं कि औचित्यपूर्णता का अभिप्राय क्या है? व्यवस्था की उस योग्यता और क्षमता से है जिसके द्वारा यह विश्वास उत्पन्न किया और स्थिर रखा जाता है कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाएं समाज हेतु सर्वाधिक समुचित हैं। यानी औचित्यपूर्णता जनता में यह विश्वास उत्पन्न करना है कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाओं से श्रेष्ठ राजनीतिक संस्थाएं नहीं हो सकती हैं और सबसे अच्छी शासन व्यवस्था वर्तमान शासन व्यवस्था है। इस प्रकार का विश्वास जो विकसित हो जाता है अगर जनता में, तो कहेंगे तो उस शासन व्यवस्था को औचित्यपूर्णता प्राप्त है, वैधता प्राप्त है। और यह विश्वास जितना कम होगा उतना ही किसी शासन को वैधता को खतरा होगा, औचित्यपूर्णता में कमी आएगी। औचित्यपूर्णता की अवधारणा को पढ़ने के लिए इसकी विशेषताएं पढ़ें हम, जिसमें पहला आता है औचित्यपूर्णता की धारणा में एक विशेष विश्वास विकसित करने की व्यवस्था की क्षमता सम्मिलित है। औचित्यपूर्णता की धारणा में एक विशेष विश्वास विकसित करने की व्यवस्था की क्षमता सम्मिलित है। किसी राजनीतिक व्यवस्था का औचित्य इस बात पर निर्भर करता है कि वहाँ के लोग अपने विश्वासों के आधार पर उस प्रणाली को किस सीमा तक वैध समझते हैं। यदि कुछ व्यक्तियों ने अपने संकुचित हितों को सामने रखकर रक्त क्रांति या अन्य किसी अवैधानिक साधन द्वारा शासन शक्ति को अपने हाथ में ले लिया है तो ऐसे व्यक्तियों की शक्ति को लोगों की स्वाभाविक स्वीकृति प्राप्त नहीं हो सकती है। परंतु संभव है कि कुछ समय पश्चात लोग यह स्वीकार कर, करने लगें कि नई सरकार उनके हितों के अनुकूल है। यदि लोगों में ऐसा विश्वास उत्पन्न हो जाए तो उस राजनीतिक व्यवस्था को वैधता प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार औचित्यपूर्णता की धारणा में राजनीतिक व्यवस्था की यह योग्यता सम्मिलित है कि वह लोगों में यह विश्वास कि वह लोगों में यह विश्वास उत्पन्न कर सकती है और बनाए रख सकती है कि यह राजनीतिक व्यवस्था और उसके अंतर्गत स्थापित की गई संस्थाएँ उनके हितों की दृष्टि से सर्वाधिक उपयुक्त हैं। तो लोगों में विश्वास उत्पन्न करना और स्थिर रखना कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाएँ समाज हेतु सर्वाधिक समुचित हैं, सर्वाधिक सही हैं। दूसरा है औचित्य की धारणा में प्रभावकता की धारणा संबद्ध है। औचित्य की धारणा के साथ प्रभावकता की धारणा सम्मिलित है। औचित्य की धारणा जो है प्रभावकता से संबंधित है। प्रोफेसर लिपसेट का कथन है कि किसी राजनीतिक व्यवस्था की स्थिरता और उसकी वैधता उसकी प्रभावकता पर निर्भर है। किसी किसी व्यवस्था को वैधता तभी प्राप्त हो सकती है जबकि उसने कुछ सीमा तक प्रभावकता प्राप्त कर ली है। वैधता की स्थिति प्राप्त करने के लिए ज़रूरी है कि राजनीतिक व्यवस्था केवल कहने भर के लिए ही नहीं हो, वरन उसके द्वारा नागरिकों के जीवन पर आवश्यक प्रभावी नियंत्रण रखा जा सके। सजन की रक्षा और हितवर्धन तथा दुर्जन को दंड कौटिल्य के अनुसार राज्य का आवश्यक कार्य है और राजनीतिक व्यवस्था को वैधता तभी प्राप्त हो सकती है जबकि उसके द्वारा प्रभावशाली रूप में इस कार्य को संपन्न किया जाए। यानी जब जनता के हित में निरंतर कार्य करके ही जो है कोई भी व्यवस्था प्रभावकता प्राप्त कर सकती है या कोई भी व्यवस्था औचित्य प्राप्त कर सकती है। यदि जनता के जीवन स्तर में कोई सुधार व्यवस्था के द्वारा नहीं हो पाता है तो व्यवस्था की जो वैधता है उसको खतरा उपस्थित हो सकता है। तीसरी विशेषता है, किसी व्यवस्था का औचित्य संबंधित लोगों के मूल्यों पर निर्भर है। किसी व्यवस्था का औचित्य संबंधित लोगों के मूल्यों पर निर्भर करता है। किसी व्यवस्था को लोगों की स्वाभाविक या ऐच्छिक सहमति तभी प्राप्त होती है जबकि वह देश की सर्वमान्य जनता के मूल्यों और विश्वासों पर आधारित हो। उदाहरण के लिए, यदि किसी देश में लोकतंत्र की जड़ें गहरी जमी हुई हैं तो ऐसी सरकार को वैधता की स्थिति प्राप्त होना बहुत अधिक कठिन हो जाता है, जिसने गैर लोकतांत्रिक और गैर संवैधानिक तरीकों से सत्ता प्राप्त की हो। यानी संबंधित लोगों के मूल्य और विश्वास, परंपराएँ को ध्यान में रख करके राजनीतिक व्यवस्था को कार्य करना चाहिए। यदि जनता के मूल्यों के विरुद्ध कार्य किया जाए, भले ही वह कितना ही उचित क्यों न हो, जनता शासन में वैधता खो देती है। जनता शासन में भरोसा खो देती है, विश्वास नहीं रहता है। तो यदि किसी देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था, लोकतांत्रिक परंपराएँ हैं तो उस राष्ट्र में तानाशाही शासन स्थापित करना संभव नहीं हो पाता है। तो किसी भी व्यवस्था का औचित्य वहाँ की जनता के मूल्यों पर निर्भर करता है। चौथा है, वैधता शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करने का गुण है। एक राजनीतिक कहावत है जैसे, उचित शक्ति ही सत्ता होती है। इसका आशय यह है कि शक्ति को सत्ता की स्थिति तभी प्राप्त होती है जबकि उसने जनसामान्य की दृष्टि में वैधता को प्राप्त कर लिया हो। यदि किसी व्यक्ति या संस्था के पास शक्ति का अस्तित्व है और उसके द्वारा दबाव या भय के आधार पर अपने आदेशों का पालन करवाया जाता है तो इसका आशय यह है कि वह व्यक्ति या संस्था केवल शक्ति संपन्न है, सत्ता संपन्न नहीं है।
यदि शक्ति लोगों की विवेकयुक्त कसौटी पर पूरी नहीं उतरती तो उसे सत्ता का नाम नहीं दिया जा सकता। इसका तात्पर्य है कि वैधता ही एक ऐसा गुण है जो शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करता है, क्योंकि शक्ति के साथ जब सहमति आती है, स्वीकृति आती है, तभी वह सत्ता में परिवर्तित होती है। तो वैधता जो है शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करने का गुण है। आगे का इसका लक्षण आता है, विशेषता आती है, वैधता विशाल सामाजिक स्वीकृति पर आधारित है। विशाल सामाजिक स्वीकृति पर आधारित है। किसी व्यवस्था की वैधता कुछ एक विशेष व्यक्तियों की सहमति पर ही नहीं, वरन विशाल सामाजिक स्वीकृति पर निर्भर होती है। यह विशाल सहमति या स्वीकृति किसी बाहरी दबाव या प्रभाव के कारण नहीं होनी चाहिए, वरन इसका आधार संबंधित लोगों की विवेकशीलता और उनके अपने विश्वास या विचार होने चाहिए। तो वैधता जो है एक छोटे से समुदाय या छोटे वर्ग विशेष की सहमति से ही शासन को वैध शासन नहीं कह सकते। वैधता विशाल सामाजिक स्वीकृति, अधिकतर लोगों की स्वीकृति और सहमति यदि किसी शासन के पक्ष में है, किसी व्यवस्था के पक्ष में है, तब उसे जो है वैध शासन कहेंगे। तो विशाल सामाजिक स्वीकृति वैधता के लिए नितांत आवश्यक है। तो कहने का तात्पर्य है कि वैधता वह विश्वास है, यह विश्वास उत्पन्न करना कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाएँ, वर्तमान शासन व्यवस्था श्रेष्ठतम है और इस विश्वास को कायम रखना जो है शासन व्यवस्था का उत्तरदायित्व है, तभी उस शासन व्यवस्था को वैधता प्राप्त हो सकती है और स्थिर रहती है। धन्यवाद।